Hello and welcome back to my channel Blossoms with Richa. जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कितनी बढ़िया हमारे गार्डन में कलर्स हैं। तो इन कलर्स को और बढ़ाने के लिए आज मैं आप लोगों को बताऊंगी ixora plant की केयर कि कैसे हम उसकी केयर करें और आ, क्या हम उसमें खाद वगैरह डालें जिससे कि आपका जो ixora का प्लांट है वो खूब अच्छे से फ्लावरिंग करे, जैसे कि मेरा कर रहा है, फूलों से पूरा लद जाए। और जो डिटेल जानकारी है वो ixora की ऑलरेडी मेरे उस पर मौजूद है। इस पर मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इसकी केयर कैसे करनी है और कैसे इसमें खाद वगैरह डालनी है। ये देखिए, ये हमारा बड़ा वाला ixora है। इसकी बहुत सारी वैरायटीज़ और कलर्स अवेलेबल है मार्केट में। ये बड़ी वाली वैरायटी है, ये गमले के लिए थोड़ी उतनी अप्रोप्रिएट नहीं रहती, इसके लिए बड़ा गमला चाहिए होता है। फ्लावरिंग तो ये खूब जम के करता है और अगर ज़मीन में लगा हो तो, तो फिर और बढ़िया रहता है। और उसके बाद इसकी एक ड्वार्फ वाली वैरायटी भी आती है, हाइब्रिड वैरायटी, तो गमले के लिए वो सही रहती है, वो आप गमले में लगा सकते हैं। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं हम कि इसके लिए हमें ऐसी कौन सी सॉइल है जो प्रिपेयर करनी चाहिए। तो इसको भी वेल ड्रेन सॉइल चाहिए और इसमें दोबारा वाटरिंग तभी करनी है जब कि ये आ, इसका जो पानी है मिट्टी का वो अच्छे से सूख जाए, आ, क्योंकि बहुत ज़्यादा वाटरिंग होगी तो जो प्लांट है हमारा वो गल जाएगा। ये देखिए, ये हाइब्रिड वाली डॉर्फ वाली वैरायटी है हमारी ixora की। flowers का साइज़ वही है, बट ये देख रहे हैं आप लोग प्लांट का साइज़ छोटा होता है। प्लस इसकी जो लीव्स हैं ये भी आप लोग देख रहे हैं कि साइज़ में बहुत छोटी हैं एज़ कंपेरिजन टू बड़े वाले की। तो ये मैंने बाहर लगा रखा है और वो जो दूसरा बड़ा वाला है वो मैंने अंदर आंगन में लगा रखा है। आप लोग देख रहे हैं कितनी हेल्दी इसकी लीव्स हैं। तो इसके लिए हमें जो सॉइल मिक्स चाहिए उसमें हमें आ, हमें करीब तीन पार्ट्स में हम उसको डिवाइड कर लेंगे। एक पार्ट हमें वर्मी कंपोस्ट का चाहिए, एक पार्ट हमें नॉर्मल गार्डन सॉइल चाहिए और एक पार्ट सैंड चाहिए। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। प्लस उसमें हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी एक चम्मच करीब स्प्रिंकल कर देंगे, जिससे कि इसमें कोई भी फंगस वगैरह या कोई भी चींटी वगैरह का अटैक नहीं होगा उसकी इस क्ले में। और चाहे तो आप एक चम्मच नीम की खली का पाउडर भी उसमें ऐड कर सकते हैं, तो इससे आपका प्लांट फंगस वगैरह से बचा रहेगा। तो इस तरह की सॉइल मिक्स प्रिपेयर करके हम उसमें अपने ixora के प्लांट को ट्रांसप्लांट करेंगे। पर ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब आप इसको नर्सरी से लाएं तो इसको ट्रांसप्लांट तभी करिएगा जब इसकी फ्लावरिंग ख़त्म हो जाए। अगर अभी आप ट्रांसप्लांट करेंगे तो एक तो इसके सारे flowers चले जाएंगे, दूसरा इस समय थोड़ा जो हमारा प्लांट होता है वो कमज़ोर होता है, जब वो फ्लावरिंग कर रहा होता है, न्यूट्रिशन सारा उसमें जाता है तो आपके पेड़ के जाने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं। तो इसलिए जब फ्लावरिंग इसकी ख़त्म हो जाए तभी आप इसमें इसको रिप्लांट करें। दूसरा ये है कि इसकी कटिंग रेगुलरली करते रहना है। जैसे ही फ्लावर शेड हो जाते हैं इनको आप काट दें तभी नई ब्रांचेस निकलेंगी और जितनी नई ब्रांचेस निकलेंगी उतनी ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। इसमें हम हर पंद्रह दिन में या तो बोन मील दो चम्मच डाल सकते हैं दस से बारह इंच के गमले में, या मैं ये जो रॉक फॉस्फेट है ये यूज़ करती हूँ बोन मील की जगह, क्योंकि इसको फास्फोरस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो आप पंद्रह दिन में एक बार दो चम्मच बोन मील या रॉक फॉस्फेट दोनों में से भी कोई एक चीज़ आप डाल सकते हैं। प्लस आप सरसों की खली ले सकते हैं। सरसों की खली जो है वो मार्केट में बहुत आसानी से बीस से तीस रुपए में मिल जाती है। इसको आप पानी में भिगो के भी उसका पानी डाल सकते हैं या इसको पाउडर बना के भी डाल सकते हैं। मैं जनरली पाउडर फॉर्म में करके ही यूज़ करती हूँ, क्योंकि बारिशों में वैसे ही फंगस का बहुत ज़्यादा डर रहता है और बारिशें क्योंकि स्टार्ट हो चुकी हैं तो जो पानी डालेंगे तो वो फंगस अटैक हो सकता है, इसलिए मैं इसको पाउडर फॉर्म में डाल के दोनों चीज़ों को अच्छे से गुड़ाई कर दूँगी और अगर पानी नहीं है गमले में तो मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी अपने ixora के प्लांट में। तो ये थी कुछ Tips जिससे कि आप बहुत आसानी से अपने ixora में खूब सारे flowers पा सकते हैं। तो आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और जो भी नए व्यूअर्स हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। और अगर आप हमारा वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ हमें फॉलो करिएगा। So keep watching and thank you for watching the video.